कि यह स्टूडेंट तो आप लोग स्टार्ट कर दी है ओके तो अब भी तक आप लोग क्या क्या कर चुके हों बेटा एक एक करके यह सेक्शन एसे कौन बताएगा इसे से कौन बताएगा ट्रिग्णोमेट्री हम ने कौन कौन से टॉपिक कवर की अभी तख रबिस सटल दाउन सुडेंट Yoo प्रक्या का यह कौन मोके इस ट्रिग्णोमेट्री में हमने क्या क्या किया अभी तक आपको मेरी आवाज आ रही है सुडेंट्स आ रही है मैं पूछ लेता हूं फिर कुंजल टैंथ भी प्ली स्टेंड अप हाजी बटा हमने ट्रिग्नोमेटरी में भी क्या क्या किया है अभी तक बोलिये बोलिये बचे नहीं अब आज नहीं आ रही है आपकी से डाउन से डाउन कि बिटा आवाज आ रही है आपको मेरी इंगल्स चलिए मेरा कोशन है कि ट्रिग्नोमेटरी होती पहले चीज तो यह है पेटा यह आसाइनमेंट डिस्ट्रिबिशन हो गई आपकी डुइट पास आप कि अ हाँ जी सुडेंट हो गया डिस्टिबिशन अभी नहीं हुआ अगर प्लीज फिनिश इट बेटा हो गया चलिए जो मैं पूछ रहा था आप लोगों को ट्रिग्नोमेट्री क्या होता है क्या अंडरस्टेंडिंग है आपके ट्रिग्नोमेट्री की यस कौन बताएगा मुझे यस स्टुडेंट्स नहीं कोई नहीं बता रहा चलिए मैं फोड़ा सापको आइडिया देता हूं सबसे पहले तो जो वर्ड है ट्रिग्नोमेट्री यह दो वर्ड से बना है बच्चों वानिस ट्रिग्नोम अनदर मिट्री वह इस हमोट्रीग्णोम एनिस ट्री एंगल्स ट्री एंगल्स ओके ट्री एंगल्स ओर ट्रींगल राइट वाट इस अमीनिंग अप्रेश शेप्स नो मैट्री का मतलग होता है बिटा मैजरमेंट मैजरमेंट सो मैजरमेंट आप ट्रेंगल्स में आपने क्या मैजर करना है उसके एंगल्स मैजर करना है और इसमें हम लेते हैं वाट उससे पहले तु बेटर अंडरस्टेंडिंग हम कुछ एग्जाम्पल्स लेते हैं For example, आपको किसी एक building की height measure करनी है आप एक multi storey building के सामने खडए है या किसी tower के सामने खडए है आपको इसकी height measure करनी है एक तो वे है कि आप एक person को नीचे खड़ा कर दो एक को ऊपर खड़ा कर दो एक लंबी सी tape ले ले measuring tape वो एक नीचे से पकड़ा देगा यह सब नो यह जो मैथट है यह बड़ा ही मुश्किल मैथट है बड़ा इनकरिविएट मैथट है तो इसको इजी बनाने के लिए हम क्या टेक्निक यूज करते हैं हम यूज करते हैं ट्रिग्नोमेट्री का कि सब्सक्राइब के सामने खड़ा हूं मेरी जो आई साइट है ठीक है यह मेरी आई साइट है जो उसका होरिजोंटल हो गया जी होरिजोंटल मतलब यह लेवल हो गया आई साइट का समझ में आ रहा बच्छों आपको ठीक है तो यहां से मेरा यह होरिजोंटल हो गया आई साइट का और मैं टॉप अब बिल्डिंग को ऐसे देख रहा हूं इस इस क्लियर मेरी जो आई है वो बिलकुल टॉप पे देख रहा है इस इस क्लियर बच्छों यह सर नो इस नो इस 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 आप देख रहे है आप मीस यह होरिजोंटल है और यह यहां से आई साइट है इन दोनों के अंदर एक अंगल बन रहा है बटा यह सर नो यह सर नो बच्छों नो अब अगर अगर इस आंगल को मैजर कर ले रहा है वर एक वर इस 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 आप इस साइट अपनो क इस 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 इसाड विल्डिन लिगसे अब एगल क्या हम इस इंगल को मैजर कर सकते हैं और यहसर नो और इसके बार यहां पर हम खड़े हैं जी यहां से यह जो base of the building है, it can be measured, इसको measure कर सकते हैं, yes or no, अगर हमें यह दो चीज़े पता चल जाती है, तो हमें इस building की height निकाल सकते हैं, yes or no, yes तो this method होता है, इसको easy करने के लिए, we have trigonometry, हमने जो है, उसको manually measure करने हैं, और उसको scientific method से measure करने हैं, तो उसको trigonometry use कर रहे हैं, यहां तक कोई doubt, yes or no, यहां पर तो building का case आ गया, suppose कीजिए आपको किसी hill की height measure करनी है, अब आपको mount Everest है, what is the height of mount Everest बचो, कौन बताएगा, एक बच्चा खड़ाओ के बताए, यह कोई, हाँ जी section C से तरुन, हाँ जी बटा, what is the height of mount Everest, yes, अरे मुझे भी नहीं पता, कुछ भी बताओ, अहां, कुछ भी बताओ, कोई फरग नहीं पड़ता, कितनी भी है, ठीके, अब अगर हमें उस mount Everest की इतनी height पे जाके, अगर वो उसकी height measure करनी हो, असान काम है यह मुश्किल काम है, जी, यस बच्चों, मुश्किल है, उसके लिए असान बनाने के लिए हमारे पास क्या है, पिगनो मैटरी, राइट, अगेल, हम यहाँ पे खड़े हैं, जी, suppose this is the base of the mount Everest, हम उससे कुछ distance पे खड़े हैं, और हमने उसके टॉप पे देखा, हमारी जो eyesight, जो angle बना रही है, उसको measure कर लिया हमने, राइट बचो, यह और हमने, जहां पे हम खड़े हैं, वहां से base का distance measure कर लिया, यह दो चीज़े तो हम कर सकते हैं न, है easily, yes or no, yes, इन दो चीज़ों से हम उसकी mount Everest की height find out कर सकते हैं, is this clear, is this clear or not, जी, yes, अभी आपने trigonometric ratios की है, sign, cost, 10, ठीक है all, अब हम सोचते हैं कि हमारी real life में इसका क्या use है, real life में use, जब आप math और science को combine करते हो, तो आपकी जो चीज़े होती हैं जो easy बन जाती है, normal situation होती है, जो life की, जो मुश्किल काम होते हैं वो easy बन जाते हैं, ठीक है, तो इसी के लिए हमारे पास math की branch है, this is called trigonometry, right बचो, right or not, yes, now we'll understand about the trigonometric ratio, अब ये जो हमने relation लिया है, अब हमारे पास base है, अगर मैंने एक ये right angle triangle ट्रेंगल फार्म कर दिया, जो उसका मैंने distance measure किया, foot of the building और जहां पर मैं खड़ावाँ, ये foot of the building बोलते हैं इस point को, और जहां पर मैं खड़ा हूँ, उस point का, ये मैंने distance measure कर दिया, angle measure कर दिया, दो चीज़े measure की, अब मुझे find क्या करना है, height of this building, height के लिए मैं क्या करूँगा, अब मेरे पास दो चीज़े हैं, this is called the, इसको हम क्या बोलते हैं, base of a right angle triangle, and this is known as, this angle आपके पास 90 degree है, और 90 degree है, क्या बोलते हैं, hypotenuse, right जी, so, base की value मुझे पता है, angle मुझे पता है, और मुझे find क्या करना है अब, मुझे find क्या करना है, बच्चों, so, अगर मेरे पास कोई relation है, किसके चीज़ में, angle में, base में, और perpendicular में, तो मैं find out कर सकता हूँ, height, चाहे वो building की height find out करना हो, चाहे वो mount Everest की height find out करना हो, चाहे कुतुम मिनार की height find out करना हो, right जी, या फिर कोई plane जो उड़ रहा है उपर, उसकी height find out करना हो, समझ में आ रहा है? Yes. ठीक है, अगर मेरे को दो चीज़े पता है, कौन-कौन सी, ये angle क्या बना रही है, मेरी eyesight horizontal के साथ, ये मेरा distance कितना है, ठीक है, horizontal distance और perpendicular मुझे find out करना है, तो we can do it with the help of trigonometric, clear बच्चों? Yes. Yes or no? Now you have studied about the trigonometric ratio, Is this clear? What are trigonometric ratios? हाँ जी बच्चों, trigonometric ratios क्या होती है? Very good, sign, cost, n, ठीक है? अच्छा मुझे एक चीज़ बताईए, जब मैं लिख रहा हूं, trigonometric ratio. Ratio का मतलब क्या होता है? कौन बताएगा, प्लीज रेज़ यूर हैंड? प्लीज बताईए, प्लीज बताईए, जब तक आप लोग अपने आपको एक्स्प्रेस नहीं करोगे, तो क्लास जो है, वो इंट्रेक्टिव बढ़िया सी नहीं होगी. आजी बता, बोलिए जरा, ratio का मतलब क्या है? इसका मीनिंग क्या होता है, रेशो का या एबाई बी का? देखिए बच्चो, जब हम किसी भी दो क्वांटिटिज को कंपेर करते हैं, किसी भी दो क्वांटिटिज को कंपेरिजन करना होता है, तो उसके दो मैथड होते हैं. एक मैथड होता है, मैं एक ग्जामपल लेता हूँ, सपोज कि यह दो स्टूडेंट है, A और B, उनका 80 मार्क्स का पेपर हुआ मैथ का, एक के मार्क्स आए 60, एक के आए 70, अब उनका दोनों के मार्क्स अगर हमें कंपेर करने हैं, तो हम कैसे करेंगे? एक तो मैथड है, कि मैं बोलूँ कि स्टूडेंट B has scored 10 मार्क्स मोर्दन स्टूडेंट A, एक तो मैथड यह हो गया? Yes or no? इस मैथड का डिसडवांटेज क्या है, कि मुझे क्लारिटी नहीं है, कि कितना डिफरेंस है दोनों में? दस मार्क्स का डिफरेंस, अगर एक बच्चे का एक मार्क आया और दूसरे का 11 आया है, तो डिफरेंस कितना है, बहुत ज्यादा है, यस और नो? Yes. बट अगर एक के 60 आया है, एक के 70 आया है, उसको कमपैरिजन करना है, तो दूसरा मेथड होता है comparison by division, और इस comparison बाइ Jennifer को हम क्या बोलते हैं? रशू स्वेशू! ठीक है? तो त्रिगनोमेटरी के रेशो क्य रेशो क्या है, ट्रिगनोमेटरी मतलब? triangles की sides की ratio, right? Ratio of the sides of the right angle triangle is ratio of खीके लच्छा? खीके जी? So, जैसे की आप लोगों को पता है कि हमारे पास trigonometric ratio होती है sign, cos, tan, right? So, सबसे पहले तो देखी जो word होता है sign ये actual में होता है S-I-N-E sign और इसकी अगर हम हिस्त्री देखें तो इसकी name की भी बड़ी हिस्त्री है ये जो सबसे पहले शुरू हुआ था अपने इंडिया में जो आर्या भट की बुक काई थी आर्या भटियम, वहां से शुरू हुआ था इसका name फिर जब उसका Arabic में हमने translate किया, तो वहां पर इसका name कुछ हुआ, Arabic से Latin में हुआ, तब इसका नाम sign आया, right बच्चा तो ये जो sign जो है right, तो ये name भी है सबसे पहले sign आया हमारे पास right, और ये जो name है this is the first trigonometric ratio अगर हमने एक triangle ले लिया ये let's say this is a triangle A, B, C और ये जो angle है, this is 90 degree, right बच्चा और इस angle को हमने theta लिया ठीक है जी तो सबसे पहली हमारे पास ratio होती है that is sign sign theta और इसको हम short में क्या लिखते है sign theta सबसे पहली चीज तो है जो हमने sign theta लिखा इसका मतलब ये नहीं है कि आप खाली sign लिख दो और नहीं इसका मतलब ये है sign into theta ये दोनों ही चीजे रॉंग है right so कोई भी trigonometric ratio that is meaningless जग तक उसके साथ कोई angle नहीं होगा अगर trigonometric ratio के साथ angle है तभी उसका कोई meaning है otherwise नहीं है is this clear जी is this clear or not जी तो ये जो फर्स ट्रिग्नोमेट्रिक रेशो होती है sign theta this is the ratio of perpendicular to the hypotenuse is this clear जी second trigonometric ratio क्या होती है based upon hypotenuse ये बिटा मैं abbreviation यूज कर रहा हूँ perpendicular base hypotenuse is this clear जी ये जो जो ट्रिग्नोमेट्रिक रेशो होती है ये सबसे basic trigonometric रेशो होती है sign and cosine इसको हम cos लिखते हैं बट इसकी जो full form होती है जैसे मैंने sign लिखा बिटा और ये होता है cosine को का मतलब यहां पर क्या होता है anyone कोई बतायागा बच्चे को का मतलब क्या होता है यहां पर आपने complementary angles के बारे में सुना है yes बच्चो complimentary और supplementary have you heard yes क्या होता है बच्चो complimentary 90 degree complimentary 90 degree होता है yes or no बच्चो थोड़ा का आपका प्रेजेंटेशन गड़त है आंपे बच्चो अगर आपके पास दो एंगल्स है उन दोनों का सम अगर 90 degree है तो वो we will call them complement of each other. तो साहीं का कॉम्पली मेंटरी एंगल जो हता है वो को साइन और आगे हम इसको प्रूब करेंगे कि वाइल इस ओंग को सांद इस च्लियर बच्छों? येस सबसे पहले जो हमारे पस trigonometric ratio है वो है sign theta, perpendicular upon hypotenuse, cos theta base upon hypotenuse बाखी इसनी भी trigonometric ratio है वो इन ही दोनों के base पे रहेजी इन ही दोनों के basis पे है राइट? उसके बाद जो next trigonometric ratio है that is tangent theta this is tangent theta और इसको हम short में क्या लिखते है tan ठीटा जो होता है tangent के बारे में आप सबको पता है क्या होता है क्या होता है बच्छों अब आज नहीं आप लोगों की clear है कोई एक बच्छा उटके बताएगा मुझे जरा section A से section A से हरी ओम who is हरी ओम absent है okay हर्ष नीथ section A से हर्ष नीथ नई yes जी बेटा अच्छा क्या होती है जी tangent का मतलब tangent का मतलब क्या होता है बेटा चलिए जिनको पता है बहुत अच्छी बात है जिनको नहीं पता है please understand कीजिए अगर हमारे पास कोई भी curve है अब आप कहोगे कि circle it is also a curve कोई भी curve है उसके किसी एक point से touch करती जो line होती है straight line इसको हम tangent बोलते है जुरूरी नहीं कि यह इधर यह कहीं पर भी हो सकती है ठीक है और जुरूरी नहीं कि यह circle ही होना चाहिए it can be any curve suppose this is a curve इस point पर जो line touch करती जा रही है this is tangent similarly this is tangent right जी is this clear or not जी yes बच्चो is this clear तो यह जो tangent ठीटा होता है this is a ratio of sin theta to the cos theta right बच्चो this is a ratio of sin theta to the cos theta और sin theta हमारे पस क्या होता है perpendicular upon hypotenuse and cos theta is based upon hypotenuse HH जोनों cancel हो जाते हैं and it comes out to be T upon B is it clear anything not clear बच्चो अभी तक next trigonometric ratio हमारे पास आती है that is this is sign का complimentary cosine है ऐसे ही tangent का complimentary क्या होता है tangent का complimentary cot that is cot right बच्चो that is known as cot tangent और इसको हम short में क्या लिखते हैं cot theta right cot theta जो होता है वो cos theta upon sin theta की ratio होती है cos theta upon sin theta और इसको हम उल्टा करके 1 upon 10 का reciprocal भी लिख सकते हैं जी 1 upon 10 theta और cot theta क्या होता है हमारे पास B upon P is this clear बच्चो is it clear yes now next trigonometric ratio we have is secant theta secant अब understand कीजिए secant क्या होता है कोई बताएगा बच्चो secant क्या होता है circles आप लोगो ने कर लिया है अगर आप लोगो ने circle वाला chapter नहीं किया then let me explain suppose कि ये circle है इस line को क्या बोलते है बच्चो what is this line chord अगर एक line circle को पास करती भी दोनों तरफ extend हो जाए chord जो होती है line segment होती है क्या होती है and this is a line सबको पता है बच्चो line line segment और ray में क्या difference होता है देखिए line segment जो होती है fixed length होती है ray can be extended on one side एक तरफ fix होती है और दूसरी तरफ तक extend कर सकते है line जो होती है वो दोनों तरफ extend हो जाती है is this clear जी is it clear or not yes यह जो line है जो circle को cut करती ही दो point पर दो point पर cut करती है इस line को हम बोलते है secant ठीक है बच्चो so आपको हर चीज का meaning पता होना जाहिए sign क्या है 10 क्या है secant क्या है so this is called secant और secant theta हमारे पास क्या होता है this is a recipe इसको short में हम sec लिखते है प्रह लिखते हैं बच्चो और यह किसके एकवल होता है 1 upon cos theta cos theta क्या होता है हमारे पास b upon h और इसका reciprocal करते हैं तो यह क्या बन जाता है upon d is it clear कोई डाउट बचा हो I think there is something wrong with your mic next is cossack cossack जो होता है this is a complementary of sec theta और यह किसके एकवल होता है it is a reciprocal of sign theta right and sin theta हमारे पास क्या होता है जी पास होता है यह एक अपारे यह हमारे पास six trigonometric ratios होती है परस्ट इस साइन थीटा, कॉस थीटा, टैन थीटा, कॉट थीटा, सीकेंड थीटा, सीकेंड थीटा, कॉस सीकेंड थीटा. Is it clear? किसी को कोई डाउट बचो? I think यह बेसिक आपने किया है, तो you must be aware. तो इसको अब लर्न करने के लिए हमारे पास different ways होते हैं. सबसे पहले देखिए, यहां पर तीनों के नाम लिख लिए ही, साइन, पॉस, टैन. तो साइन क्या होता है आपके पास? Perpendicular upon? What a news? Based upon? I can't use. Right? आप इसको लर्न करने के लिए आप क्या यूज़ करते हो? तीके, साइन, कॉस्ट एंड. हाँ जी? पंडित. पंडित, बदरी, परसाद. हर हर बोरी. आगे भी है कुछ? सोना चांदी, तोले. Very good. सोना चांदी, तोले. सोना चांदी कहां से है? ऐसे सोना, ती से चांदी, ती से तोले. पंडित, बदरी, परसाद. हर हर बोले. Right? इसका, अगर आप इंगलिश में लर्न करना चाहते हो, तो there is one more method. Yes. आइन क्या होता है? Perpendicular upon hypotenuse. इसको लिखते है, some people have. Some people have. Cos, B, H. Curly, brown hair. ठीक है जी? T, यह क्या होता है? True, proper, brushing. Right? ठीक है? This is another way of learning this. आपको जो अच्छा लगे, आप उससे कीजिए जी. हमारा motive है कि आपको सारी trigonometric ratios पता होनी चाहिए. ठीक है जी? Is this clear? Yes. साइन का जो reciprocal होता है, that is cosecant. तो यहां पे order उल्टा हो जाएगा. This is piquant. And tan का जो reciprocal होता है, that is? So you have to remember this table. Right? Is it clear, जी? बच्चों समझ में, कोई डाउट है तो बताईए. कोई डाउट है तो बताईए जी. No. Is it clear? कोई आज आ रहे है, कुछ बच्चा कोई पूछना चाहता है? कोई डाउट्स आपके, कोई clarification, किसी चीज़ को लेके. Yeah, students. चलिए, हम आगे चलते हैं, अब हम कुछ basic questions लेते हैं. Now, सबसे पहली चीज़ तो जो है, कि आपको पाइथागोरस होरम पता होनी चाहिए चैप्टर के लिए. अब को पता है, जी, पाइथागोरस क्या होती है, जी? What is the relation हमारे पास? ठीक है? यह जो relation है, यह बार-बार आपके पास use होगा, इस topic के अंदर, जहां पे कुछ नहीं लग रहा, वहां पे पाइथागोरस लगा दो. Right? और पूरी trigonometry जो है, complete trigonometry revolves around this formula. हर कुछ इसी theorem के ओपर based है, पाइथागोरस theorem के ओपर. आप कुछ भी pick कर लो, this theorem is there. Right? Is this clear, बच्चो? तो इस पाइथागोरस को आपने भूलना नहीं है, और इसका आपको totally बहुत अच्छे से पता होना चाहिए, आप कोई भी identity find out कर लो, every identity is based on Pythagoras. आपको इसका working rule आना चाहिए, square root कैसे find out करते हैं, सारा कुछ इसी theorem से आपके पास आएगा लिए. For example, हम एक triangle लेते हैं, बच्चो? Let's say, this is a triangle A, B, C. Right? It is right angle at B. Is this clear, बच्चो? Now, if two sides of this triangle, it is given side A, B, and B, C are in ratio 3s to 4. Right? A, B, and B, C are in ratio 3s to 4. Then, find the trigonometric ratios. Find all the trigonometric ratios. Find all trigonometric ratios. इसका मतलब क्या होगे आपके पास? A, B, and B, C की जो ratio है, that is 3 by 4. Is this clear, जी? Is this clear? Yes. What we'll do? Let, K is, K का है बारे पास? Common ratio. पता है आप लोगों को, बेटा, common ratio क्या होती है? Yes or no? बेटा, देखिए, कैसमें A, B, and B, C की ratio given है. Ratio का मतलब यह नहीं है, कि A, B की length 3 unit है, और B, C की length 4 unit है. इसका मतलब यह है, कि जब भी आप smallest ratio लोगे, A, B, and B, C की, वो हमेशा 3 upon 4 आएगी. समझ में आ रहा है? For example, इसकी length 6 है, इसकी length 8 है. तब भी आपके पास same ratio आ रही है, जी? You can, simplest ratio ले सकते हैं आप इसकी हैं? Yes or no? तो अब यहाँ पे जो है यह, आप इसको किसी एक factor से multiply कर रहे हैं, numerator और denominator को? Yes or no, बच्चो? अब यह जो factor है, यह हमें पता नहीं क्या है. ज़रूरी नहीं है कि यह 2 by 2 हो, this can be 3 by 3 also, 4 by 4 also, कुछ भी हो सकता है. तो हम जाए assume करते हैं, कि यह जो है, let's say it's K, right? We assume it as K. ठीक है? तो हम क्या कर लेते हैं? कि common ratio अगर K लिया, तो A भी कितना हो गया हमारे पास? VK and BC is 4K. अगर आप exam में question आता है, और अगर आप यहाँ पे K या कुछ X या कुछ नहीं लेते हो constant, तो फिर examiner की मर्जी है, वो ठीक भी कर सकता है, गलत भी कर सकता है. Maximum cases में वो incorrect करेगा इसको. Is it clear? बेटा, प्लीज सिट डाउन. Excuse me, sir. Okay. Next lecture has been started. Okay, बेटा. So, we'll finish it. Okay, we'll continue here from this point to Monday, right? Okay, students, thank you very much.